तो हेलो दोस्तों, आजकल रील्स बनाना, वीडियो बनाना, इंटरव्यू करना, पॉडकास्ट करना, लाइव स्ट्रीमिंग करना अधिकतर लोगों की पसंद में शामिल हो चुका है। अब जितना अच्छे कैमरे की ज़रूरत होती है, लेकिन उससे कहीं अच्छी ज़्यादा ज़रूरत बोलते हैं एक अच्छे माइक की होनी चाहिए, एक अच्छे साउंड क्वालिटी की होनी चाहिए, क्योंकि वीडियो को एक बार एडजस्ट किया जा सकता है, थोड़े लो क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ किया जा सकता है, लेकिन वॉइस क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। इसीलिए आप, मैं, हम जैसे कई सारे बिगनर्स जो क्या करते हैं कि अब माइक लेना है तो बहुत सारे रिव्यूज़ और ये सब देखते हैं, सर्च करते हैं कि यार कम बजट में एक अच्छे पॉकेट फ्रेंडली बजट में एक अच्छा माइक हम कौन सा लें जिसमें बहुत अच्छा हम वॉइस अपने ऑडियंस को डिलीवर कर सके। इसलिए या तो फिर wireless की ओर जाते हैं या फिर लेपल माइक की ओर जाते हैं। तो मैंने भी ऐसे बहुत सारे रिव्यूज़ देख के बहुत समय से प्लानिंग कर रहा था कि कोई माइक लूँ, और मैंने लिया भी। अब रिव्यूज़ देखा, लेकिन प्रोडक्ट मैं मंगाया, प्रोडक्ट आया भी, उसको मैंने यूज़ भी किया, लेकिन रिव्यू जो मैंने उसके देखे थे और जो मैंने उस प्रोडक्ट के विषय में सुना था वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट था। तो चलिए उसी के विषय में हम लोग बात करते हैं कि कहीं आप भी अगर इस टाइप की माइक सर्च कर रहे हैं, देख रहे हैं, या फिर लेना चाह रहे हैं, या फिर वही माइक लेना चाह रहे हैं, तो पहले एक बार इस वीडियो को देख लें। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं TillYouth channel. देखो, लास्ट टाइम यार दोस्तों मैंने एक माइक का रिव्यू किया हुआ था। मैंने बहुत लोगों के रिव्यूज़ वीडियो देखे, नेट में जाके उस कमेंट्स वाले रिव्यूज़ को पढ़ा, स्टार रेटिंग चेक की। उसके बाद मैंने Hollyland Lark M1 mic purchase किया था बिग बिलियन डे पे। अब मैं उसको लाया था और आप इसमें साइड में वीडियो में देख सकते हैं। देखिए, मैं इसको लाया था, जब मैं इसको ले आया तो फर्स्ट टाइम <laughs> मैंने यही कहा था कि यार बॉक्स जब मैंने इसको ओपन किया तो first impression is the last impression. उसका बॉक्स जो बाहर की पैकिंग थी बहुत बेकार थी, बहुत चीप क्वालिटी की थी। लेकिन जैसे ही मैंने उस बॉक्स को हटाया, अंदर की क्वालिटी, उसका केस देखा, प्रोडक्ट की क्वालिटी देखी, एकदम टू गुड थी। उसने पूरा दिल खुश कर दिया था। अब चूंकि वो wireless mic था और कॉस्टली भी था, मतलब 9,000 9,500 के आसपास वो मेरे को पड़ा था। लेकिन यार जब मैं उसकी साउंड क्वालिटी की बात कर रहा था ना, तो उसमें बहुत सारे फीचर्स जो दिए थे, जिसमें एक मेन चीज़ ये था कि 3 लेवल ऑफ साउंड का उसमें फैसले वो दिया हुआ था, सेटिंग दी हुई थी, मतलब वॉल्यूम को हम 3 लेवल तक अप या डाउन कर सकते हैं। तो मैंने यार जब शुरू शुरू में जब वो मैं लाया तो उतना मुझे समझ नहीं आया, फिर मैं उसको चेक किया, मैंने लास्ट एक दो वीडियो उसमें उसी में बनाई थी। लेकिन जो है ना उसका जो वॉल्यूम था वो मैक्सिमम सेटिंग 3 लेवल में भी करने के बाद ना उसकी साउंड क्वालिटी जो थी बहुत मतलब दबी हुई आ रही थी, आवाज़ बहुत कम आ रहा था। मतलब यकीन मानिए कि मेरा फिर वो 2-2.5 हज़ार रुपये वाला जो wireless mic था गोल वाला, है ना, वो ज़्यादा बेटर मुझे आवाज़ को प्रोवाइड कर रहा था। तो मैं फिर इसके बदले में अब मैं बोला यार जब इतना मैंने इसमें पे किया हुआ है और मुझे साउंड क्वालिटी भी नहीं मिल रही है, अब इसको मेरे को अलग से बढ़ाना है, एडिटिंग करनी है, तो फिर उसके लिए मेरे को ऑडियो एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन फिर भी अगर वॉल्यूम को आप इंक्रीज़ करेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी वॉइस जो है डिस्ट्रैक्ट होती ही है, ओरिजिनल साउंड नहीं मिल पाता है। इसी वजह से फिर मैंने एक दो बार ट्राई किया, मुझे उसके आवाज़ मुझे पसंद नहीं आई, वॉइस क्वालिटी उसकी अच्छी नहीं लगी क्योंकि वो बहुत कम थी। मैंने एक दो फ्रेंड्स से भी मैंने उसका फीडबैक लिया तो उन्होंने भी बोला कि नहीं यार पहले वाले माइक में ही ज़्यादा अच्छा था, कुछ ऐसा कुछ ख़ास ऐसा मज़ा नहीं आ रहा है जितना कि पे किया हुआ है। देखो लास्ट टाइम यार दोस्तों मैंने एक माइक का रिव्यू किया हुआ था, मैंने बहुत लोगों के रिव्यूज़ वीडियो देखे, नेट में जाके उस कमेंट्स वाले रिव्यूज़ को पढ़ा, स्टार रेटिंग चेक की, उसके बाद मैंने Hollyland Lark M1 mic purchase किया था बिग बिलियन डे पे। अब मैं उसको लाया था और आप इसमें साइड में वीडियो में देख सकते हैं, देखिए मैं इसको लाया था। जब मैं इसको ले आया तो फर्स्ट टाइम <laughs> मैंने यही कहा था कि यार बॉक्स जब मैंने इसको ओपन किया तो first impression is the last impression. उसका बॉक्स जो बाहर की पैकिंग थी बहुत बेकार थी, बहुत चीप क्वालिटी की थी। लेकिन जैसे ही मैंने उस बॉक्स को हटाया, अंदर की क्वालिटी, उसका केस देखा, प्रोडक्ट की क्वालिटी देखी, एकदम टू गुड थी। उसने पूरा दिल खुश कर दिया था। अब चूंकि वो wireless माइक था और कॉस्टली भी था, मतलब 9,000 9,500 के आसपास वो मेरे को पड़ा था। लेकिन यार जब मैं उसकी साउंड क्वालिटी की बात कर रहा था ना, तो उसमें बहुत सारे फीचर्स जो दिए थे, जिसमें एक मेन चीज़ ये था कि 3 लेवल ऑफ साउंड का उसमें फैसले वो दिया हुआ था, सेटिंग दी हुई थी, मतलब वॉल्यूम को हम 3 लेवल तक अप या डाउन कर सकते हैं। तो मैंने यार जब शुरू शुरू में जब वो मैं लाया तो उतना मुझे समझ नहीं आया, फिर मैं उसको चेक किया, मैंने लास्ट एक दो वीडियो उसमें उसी में बनाई थी। लेकिन जो है ना उसका जो वॉल्यूम था वो मैक्सिमम सेटिंग 3 लेवल में भी करने के बाद ना उसकी साउंड क्वालिटी जो थी बहुत मतलब दबी हुई आ रही थी, आवाज़ बहुत कम आ रहा था। मतलब यकीन मानिए कि मेरा फिर वो 2-2.5 हज़ार रुपये वाला जो wireless माइक था गोल वाला, है ना, वो ज़्यादा बेटर मुझे आवाज़ को प्रोवाइड कर रहा था। तो मैं फिर इसके बदले में अब मैं बोला यार जब इतना मैंने इसमें पे किया हुआ है और मुझे साउंड क्वालिटी भी नहीं मिल रही है, अब इसको मेरे को अलग से <clears throat> volume बढ़ाना है, एडिटिंग करनी है, तो फिर उसके लिए मेरे को ऑडियो एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन फिर भी अगर वॉल्यूम को आप इंक्रीज़ करेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी वॉइस जो है डिस्ट्रैक्ट होती ही है, ओरिजिनल साउंड नहीं मिल पाता है। इसी वजह से फिर मैंने एक दो बार ट्राई किया, मुझे उसके आवाज़ मुझे पसंद नहीं आई, वॉइस क्वालिटी उसकी अच्छी नहीं लगी क्योंकि वो बहुत कम थी। मैंने एक दो फ्रेंड्स से भी मैंने उसका फीडबैक लिया तो उन्होंने भी बोला कि नहीं यार पहले वाले माइक में ही ज़्यादा अच्छा था, कुछ ऐसा कुछ ख़ास ऐसा मज़ा नहीं आ रहा है जितना कि पे किया हुआ है। तो फिर यार मैं परेशान था, माइक मंगाए हुए तो मेरे को 3-4 दिन 5 दिन बीत चुके थे। फिर मुझे ध्यान आया कि यार रिटर्न पॉलिसी भी रहती है। अब मैं अमेज़ोन पे गया रिटर्न करने के लिए, लेकिन वहाँ पे 3-4 ऑप्शंस ही दे रहे थे, मतलब रीज़न पूछ रहा था मैं रीज़न में क्या डालूँ। तो फाइनली मुझे रीज़न मिल गया और मैंने उसको प्लेस किया, लेकिन फिर भी वो रिफ़ंड के लिए या रिप्लेसमेंट के लिए नहीं हो पाया। तो फिर उसमें एक नीचे कॉल ऑप्शन का आ रहा था कि कस्टमर केयर से बात कर लीजिए। मैंने कस्टमर केयर में बात की, उन्हें बताया कि देखिए मैंने ये प्रोडक्ट ख़रीदा था लेकिन इसकी वॉल्यूम वॉइस रिकॉर्डिंग ऐसी नहीं आ रही है, मुझे आउटपुट ऐसा नहीं मिल पा रहा है जो इसमें मिलना चाहिए था। तो उन्होंने बोला कि हम सेलर से कांटेक्ट करते हैं, यदि वो एग्री करते हैं तो आपका प्रोडक्ट का पैसा जो है वो रिफ़ंड हो जाएगा। मैं सोचने लगा यार कि अब यार सेलर उसको अप्रूव करेगा नहीं करेगा, कैसे होगा, क्योंकि ये चीज़ गलत है। अब भाई मतलब हम अमेज़ॉन को बोल रहे हैं, अमेज़ॉन से परचेस किए तो ये उनके हाथ में होना चाहिए डिसीजन पावर। लेकिन फिर भी उन्होंने सेलर से कांटेक्ट किया और सेलर ने विद इन अ सेकेंड उसे अप्रूव कर दिया रिफ़ंड के लिए। और thank God मेरा Hollyland Lark M1 जो माइक था वो रिटर्न के लिए सक्सेसफुल हो गया। 3 to 5 days लगे उसके पैसे रिफ़ंड आने में। तो यदि आप भी कोई wireless mic देख रहे हैं या लेपल माइक देख रहे हैं तो रिव्यू तो एकदम से ना किसी के रिव्यू में मत जाइए, क्योंकि ना क्या है कई ठो पेड वाले रिव्यूज़ रहते हैं तो आप जज नहीं कर पाएंगे कि यार ओरिजिनल है कि क्या है तो कैसा है। लेकिन मैंने एक्सपीरियंस किया है, मैंने कई सारे उसके वीडियोस देखे थे और बहुत सारे वीडियो देखने के बाद, यकीन मानिए काफ़ी सारे वीडियो देखने के बाद ही मैंने Hollyland Lark M1 का ऑर्डर प्लेस किया था, लेकिन मुझे उसकी साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं लगी थी। खैर ठीक है, ये एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो थी, यदि वो सिर्फ इन्हीं लोगों के लिए जो अगर कोई माइक लेना चाह रहे हैं और सोच रहे हैं कि wireless में जाएं और कहीं लार्क M1 में लेंगे। हाँ, नो डाउट उसकी बिल्ड क्वालिटी टॉप क्लास की लगी, उसका केस की क्वालिटी टॉप क्लास की लगी, उसके बटन बहुत अच्छे क्वालिटीज़ के थे। लेकिन यार जो मेन चीज़ होता है यार, जो जिस पर्पज़ से हम माइक खरीद रहे हैं, जिस पर्पज़ को हम चाह रहे हैं कि यार क्वालिटी जो वॉइस की हो क्रिस्टल क्लियर हो, अच्छी हो, सामने वाले को सही समझ आए, थोड़ा अच्छे से आए, मतलब हम वो पर्पस उसमें मेरा पूरा नहीं हुआ। हो सकता है किसी और का पूरा हुआ होगा, या हो सकता है मेरे पास जो प्रोडक्ट आया होगा उसमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट रही होगी। मैं नहीं कह सकता, मैं प्रोडक्ट को गलत नहीं कह रहा हूँ। हो सकता है इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, ये भी है कि इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है उसमें ख़राबी आ सकती है, तो ये भी हो सकता है। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस Hollyland Lark M1 के साथ यही रहा, तो सोचा आप सभी के साथ शेयर कर दूँ। तो जल्द ही जो मैंने दूसरा माइक मंगाया है उसका वीडियो मैं आपको जल्द ही शेयर करूंगा, कैसा है, क्या है, किस टाइप की उसकी क्वालिटी है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।